Welcome friend, स्वागत है हमारे YouTube channel Bhola Sah diesel mechanic में। तो फ्रेंड आज का जो वीडियो है हमारा वो है Ashok Leyland BS 3 tappet के बारे में। तो ये H series का इंजन है ये, जो कि देख सकते हैं आप लोग, H series का इंजन है और इसका हम लोग टेपिट के बारे में बताएंगे। तो मैंने पिछली वीडियो में बताया था आपको कि भाई फ्लाईव्हील से निशान देखना है और वहाँ से मिलाना है टेपिट। और इस वीडियो में बताऊँगा आप लोगों को कि आपको वाल दबाकर कौन सा टेपिट कब आएगा और कैसे करना है। तो फ्रेंड आप लोग हमारे वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर ले ताकि नोटिफिकेशन हमारा आपके पास मिलता रहे। और हमारे इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कर ले, जो कि वहाँ से मुझे मैसेज कॉल कर सकते हैं। तो फ्रेंड फायरिंग ऑर्डर के बारे में आप लोग को तो पता ही होगा कि फायरिंग ऑर्डर कितना इसका आता है। तो यहाँ पे 12 और 18 नंबर का गेज लगाना है, जो कि 12 नंबर का गेज हमारा इंग्लैंड वाल में लगता है और एग्जॉस्ट वाल में 18 नंबर का गेज लगता है। ये ध्यान आपको रखना है। तो यहाँ पर हमको 1 नंबर का टैपिट करना है फ्रेंड। तो देख सकते हैं कि 12 नंबर एग्जॉस्ट वाल हमारा दबकर जैसे ही थोड़ा सा नॉर्मल हरकत करेगा यानी चाल करेगा तो हमारा 1 नंबर का टैपिट आ जाएगा, तो उसको टैपिट करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं कि मैं 1 नंबर का टैपिट कर रहा हूँ। अगर उसमें पहले गेज डालकर देख लेना है आपको कि भाई इसमें चाल ज़्यादा है तो उसको चाल को आपको कम करना है, यानी प्ले ज़्यादा है तो उसको प्ले को कम करना है। तो फ्रेंड फिर से बता दूँ आप लोगों को कि 12 और 18 नंबर का ही गेज लगेगा, ठीक है। 12 और 18 नंबर का गेज, जो कि 12 नंबर का गेज हमारा इंग्लैंड वाल में लगता है और एग्जॉस्ट वाल में हमारा 18 नंबर का गेज लगता है। तो इसमें क्या है फायरिंग ऑर्डर आपको बता दूं, 142635 142635 फायरिंग ऑर्डर है 142635 इसका फायरिंग ऑर्डर है, यानी 14 26 35 142635। तो ये हमारा फायरिंग ऑर्डर है। और टेपिट मिलाने का जो बता रहा हूँ आपको, अगर 1 नंबर का टेपिट आपको मिलाना है तो हमारे 6 नंबर पिस्टन का एग्जॉस्ट वाल हमारा दबकर जैसे ही थोड़ा सा चाल करेगा तो हमारा 1 नंबर टेपिट आ जाएगा। तो ये टेपिट आप लोगों को पूरा कंफर्म बताऊंगा, इसमें कैसे कौन सा वाल दबेगा, कौन सा टेपिट होगा, पूरी वीडियो को देखें। और फ्रेंड आप लोगों से रिक्वेस्ट करते आता हूं कि भाई लाइक तो ज़रूर करें आप लोग, प्लीज़ लाइक ज़रूर करके जाए आप लोग। बहुत सारे ऐसे फ्रेंड हैं कि जो वीडियो तो देखते ज़रूर हैं मगर ना ही लाइक करते हैं ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के पास अपने शेयर भी ज़रूर करें।
ताकि हमारा चैनल और आगे बढ़ सके। तो चलिए हमने इनलेट वाल को कर दिया, अब एग्जॉस्ट वाल को कर रहे हैं हम लोग। तो भाई एग्जॉस्ट वाल में आपको बताया मैंने कि 18 नंबर का गेज उसमें लगाना है। और दूसरी चीज़ ये कि हर वीडियो में जैसे टेपिट की बात आती है तो टेपिट में बताता हूँ कि भाई एग्जॉस्ट में क्यों 18 नंबर का गेज हम लोग लगाते हैं, मतलब अच्छा मोटा गेज क्यों आता है, हम एक ही गेज से दोनों क्यों नहीं कर सकते। तो भाई इसमें गलत है, क्योंकि कोई भी लोखंड की वस्तु होती है अगर उसको आग में अगर डालेंगे तो उसका आकार बड़ा हो जाता है, तो इसके लिए उसको अपना मैनेज कर लेता है, इसके लिए मोटा गेज डालते हैं। अब चलिए हम लोग 4 नंबर के टेपिट करते हैं। 4 नंबर के टेपिट करने के लिए हमारा 3 नंबर पिस्टन का एग्जॉस्ट वाल जैसे ही दबकर उठेगा तो हमारा 4 नंबर का टेपिट आ जाएगा। ठीक है, ये ध्यान देना है आपको कि मैं ये पिस्टन की बात बता रहा हूँ। जैसे कि मैंने बताया आप लोगों को कि 1 नंबर करने के लिए हमारे को 6 नंबर पिस्टन का वाल दबना चाहिए, एग्जॉस्ट वाल, यानी 12 नंबर वाल। 12 नंबर वाल दबकर जैसे ही थोड़ा सा उठेगा हमारा 1 नंबर आ जाएगा। और 4 नंबर करने के लिए हमारा जैसे ही 6 नंबर का वाल दबेगा, आगे से 6 नंबर, ठीक है, आगे से जैसे गिनते आएंगे आप लोग तो 6 नंबर का वाल जैसे एग्जॉस्ट वाल दबेगा तो हमारा 4 नंबर का पिस्टन का टेपिट आ जाएगा। तो फिर से बता दूं आप लोगों को फ्रेंड कि 3 नंबर पिस्टन का एग्जॉस्ट वाल दबकर जैसे ही थोड़ा सा हरकत यानी प्ले करेगा तो टेपिट हमारा आ जाएगा। आप लोगों के लिए फ्रेंड इतना सारा मेहनत करता हूँ और सही से बताता हूँ, जो कि कोई ऐसा बता भी नहीं सकता है। हो सकता है बतावे, आप लोग को समझाए, मगर मैं जिस तरह से बताता हूँ समझाता हूँ शायद ही कोई समझा सकता है, आपको बता सकता है। खैर मेरा तो काम ही आप लोगों को समझाना और बताना, आप लोग की मर्ज़ी है, लाइक करें या ना करें, सब्सक्राइब करें या ना करें, आप लोग की मर्ज़ी है, इसमें कोई ज़ोर ज़बरदस्ती की बात नहीं है। तो ये हमारा 4 नंबर का टैपिट हमारा हो रहा है, जो कि 3 नंबर पिस्टन का एग्जॉस्ट वाल दबकर जैसे ही थोड़ा सा उठेगा तो हमारा 4 नंबर का टेपिट होगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग, जब हम लोग टेपिट करते हैं तो फ्रेंड ये ध्यान रखना है कि जो हमारा गेज अंदर जो डालते हैं और उसको तो नॉर्मली हाथों से उसमें अंदर बाहर जाना चाहिए। उसमें क्या होता है कि अगर ज़्यादा ज़ोर से अगर हम खींचते हैं और ज़्यादा ज़ोर से उसमें वाल के अंदर में डालते हैं तो वो क्या होगा, हमारा टेपिट सही नहीं होगा। नॉर्मली हाथों से अंदर बाहर होना चाहिए। ठीक है, आप लोग तो मिलाते होंगे टेपिट, तो आप लोगों को पता होगा कि कितना उसमें हमारा सेटिंग आता है। तो चलिए हमारा 4 नंबर हो गया, अब हमारा आएगा 2 नंबर का। अब 2 नंबर टैपिट करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, 5 नंबर पिस्टन का एग्जॉस्ट वाल यानी 10 नंबर हमारा वाल जो दब कर थोड़ा सा उठेगा तो हमारा 2 नंबर का टेपिट आ जाएगा।
तो इसमें क्या होता है कि एग्जॉस्ट वाल में 18 नंबर और इंगलेट वाल में 12 नंबर का गेज डालना है आपको। तो फ्रेंड आप लोगों से फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर ले, ताकि हमारे नए वीडियो की अपडेट आप लोग के पास मिलती रहे। और जो मैंने फ्लाईव्हील पर निशान देख कर बताता हूँ आप लोगों को, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप लोग देख लेना कि फ्लाईव्हील पे कौन सा निशान आएगा तो कौन सा हमारा टेपिट होगा। ठीक है, उसका भी वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा लिंक उसका, आप लोग वहाँ से जाकर देख लेना। और हमारे इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कर लेना फ्रेंड, क्योंकि वहाँ से कंपनी ने बहुत सारा सिस्टम दिया हुआ है, audio calling, video calling, message भी वहाँ से मुझे कर सकते हैं, क्योंकि लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से मुझे फॉलो कर लें और मुझे वहाँ से मैसेज भी कर सकते हैं आप लोग। तो ये हमारा 2 नंबर का टेपिट, जो कि ये इंगलेट वाल में हम 12 नंबर का गेज इसमें डाल कर रखा है मैंने। तो पहले तो फ्रेंड जो हमारी इसमें 14 नंबर की नट आती है उसको ध्यान से टाइट करना है, यानी फेस करना है। वो क्या होता है कि ज़्यादा अगर फेस करते हैं तो ये बहुत जल्दी स्लिप हो जाता है, तो ये ध्यान आपको रखना है। ठीक है फ्रेंड, ये ज़रूरी है बताना आप लोगों को भाई कि ये अगर ज़्यादा ज़ोर लगाएंगे इसमें तो ये स्लिप हो जाता है। और ख़ासकर तो लेलन की, अशोक लेलैंड की जो गाड़ियाँ आती है उसकी बहुत कमज़ोर आती है, वो तो ज़ोर लगाना नहीं लगाना भाई आप लोग को समझाना मेरा काम है, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है। तो चलिए अब ये एडजस्ट वाल को देख लेते हैं, इस पर अगर चाल होगा तो हम करेंगे। ये हमारा फ्रेंड टेपिट सही है। अब ये हो गया हमारा 2 नंबर का। अब चलते हैं 6 नंबर का टेपिट मिलाने के लिए। तो 6 नंबर को मिलाने के लिए फ्रेंड क्या करना है आपको, 1 नंबर पिस्टन का, यानी आगे से 1 नंबर का एडजस्ट वाल दबेगा, यानी 2 नंबर वाल दबेगा हमारा, तो हमारा 6 नंबर का टेपिट आ जाएगा। अब इसमें पहले ये नट को खोलने से पहले आपको चाल चेक कर लेना है। इसमें तो चाल है तो हम लोग टेपिट मिला रहे हैं, तो चाल चेक कर लेना है भाई कि चाल तो ज़्यादा नहीं है, अगर चाल नहीं है तो उसको छोड़ देना है। अगर चाल है और ज़्यादा वो टेंशन में है, हमारा रॉकर हमारा टेंशन में, तो उसको चाल थोड़ा सा देना पड़ेगा। गेज हमारा अंदर बाहर जो वर्किंग करता है वो नॉर्मली हाथों से अंदर बाहर होना चाहिए, वर्किंग करना चाहिए, ये ध्यान रखना है। अंदर बाहर जब हम लोग हाथों से अपने गेज को अंदर बाहर डालते हैं तो नॉर्मली होना चाहिए। अगर ज़्यादा उसमें ज़ोर लगाएंगे और ज़ोर से खींचेंगे उसको, अगर बाहर की तरफ लेंगे गेज को निकालेंगे तो वो क्या होगा, गेज हमारा टेपिट सही नहीं हुआ। तो ये ध्यान आप लोग को रखना है फ्रेंड। तो ये हमारा 6 नंबर का टेपिट मिला रहे हैं हम लोग, फिर से देख लेते हैं कि इसमें ज़्यादा दिक्कत तो नहीं है। दिक्कत है तो इसको करेंगे, नहीं दिक्कत है तो छोड़ देंगे। इसमें दिक्कत है तो करेंगे इसको।
और फ्रेंड एक चीज़ और बता दूं आप लोगों को, जब फ्लाईव्हील हमारे पास अगर नहीं है, निशान उस पर नहीं दिखेगा तो क्या होगा, हमारा टेपिट नहीं मिलेगा। इसी के कारण ये वीडियो मैं आप लोगों को ये लाया हूँ, ताकि आप लोगों को पता चले कि अगर फ्लाईव्हील पे निशान नहीं दिख रहा है हमको, उस पर नंबर नहीं दिख रहा है, तो हम लोग वाल दबाकर टेपिट कर सकते हैं। ये वीडियो लाने का ख़ास मकसद यही है हमारा कि अगर फ्लाईव्हील नहीं है हमारे पास और हमको टेपिट मिलाना है तो ये वाल दबाकर टेपिट कर सकते हैं। ये है friend Ashok Leyland Hino engine का BS3 का टेपिट। तो ये आप लोग के लिए काफ़ी अच्छा वीडियो है, आप लोग पूरा देखें तो आप लोगों को पता चले। अब चलते हैं फ्रेंड, हमारा जब 6 नंबर हो गया तो 3 नंबर हमारा टेपिट आएगा। तो 3 नंबर को भी देखेंगे और इसमें थोड़ा गेज डाल कर देख लेते हैं कि ज़्यादा जाम तो नहीं है, ज़्यादा इसमें दिक्कत तो नहीं हो रहा है गेज जाने में। अगर दिक्कत होगा तो इसको खोल के फिर से करना पड़ेगा। फिर भी ये सही है, नॉर्मल हाथों से जा रही है, वर्किंग सही हो रहा है तो सही है। अब हमारा 3 नंबर का आएगा। अब फ्रेंड हमारा 8 नंबर का जो वाल है, 8 नंबर जो वाल है यानी 4 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल, जैसे ही दबकर थोड़ा सा हरकत करेगा यानी चाल करेगा तो हमारा 3 नंबर का टेपिट आ जाएगा। तो चलिए 3 नंबर का भी मिला लेते हैं। तो फ्रेंड एक बार फिर मैं बता दूं, 3 नंबर टेपिट करने के लिए आपको 4 नंबर का पिस्टन का वाल, 4 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबना चाहिए। 4 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल जैसे ही दबकर थोड़ा सा उठेगा तो हमारा टेपिट आ जाएगा, 3 नंबर टेपिट आएगा। इसके बाद हमारा लास्ट टेपिट रहेगा 5 नंबर का। तो ये 3 नंबर टेपिट मिला रहे हैं, जो कि हमारा 4 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबकर थोड़ा सा उठा तो हमारा 3 नंबर का टेपिट आ गया। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं ये सही है कि नहीं है। तो ये नॉर्मल हाथों से एकदम हल्के हाथों से हमारा वर्किंग करना चाहिए। तो ये हमारा इंगलेट वाल हो चुका है। अब एडजस्ट को ऊपर कर लेते हैं। तो फ्रेंड फिर से मैं बता दूं कि गेज 12-18 का ही लगाना है, 12 नंबर इंगलेट वाल में और एडजस्ट वाल में 18 नंबर का गेज लगाना है। तो इंगलेट में हमने 12 नंबर से मैं कर रहा हूँ फ्रेंड, और एडजस्ट को 18 नंबर से कर रहा हूँ। ये बहुत ज़रूरी है जानना, जो कि टाटा का भी टेपिट में मिलाया हूँ, उसका भी वीडियो मैं डाला हूँ, BS3, BS2 और BS4 का भी वीडियो मैंने डाला हूँ, ताकि आप लोगों को पता चले कि कैसे टेपिट मिलाना है, कैसे नहीं मिलाना है। तो चलिए हमारा ये टेपिट हो गया।
अब चलेंगे 5 नंबर का मिलाएंगे फ्रेंड, जो कि हमारा 4 नंबर वाल दबेगा, यानी 2 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल। 5 नंबर की टैपिट करने के लिए 2 नंबर का एडजस्ट वाल दबकर जैसे ही थोड़ा सा हरकत करेगा यानी चाल करेगा तो हमारा 5 नंबर का टैपिट आ जाएगा। तो फ्रेंड आप लोगों को मैं फिर से बता देता हूँ कि 1 नंबर टैपिट करने के लिए हमारे को 6 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबकर जैसे ही थोड़ा सा उठेगा तो हमारा 1 नंबर टैपिट हो जाएगा। और 4 नंबर करने के लिए हमारा 3 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबकर जैसे ही थोड़ा सा हरकत करेगा यानी चाल करेगा तो हमारा 4 नंबर का आ जाएगा। और 2 नंबर करने के लिए हमको क्या करना है, 5 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबकर जैसे ही थोड़ा सा हरकत करेगा तो हमारा 2 नंबर आ जाएगा। और 6 नंबर करने के लिए हमको क्या करना है, 1 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दाबकर जैसे ही थोड़ा सा हरकत यानी चाल करेगा तो 6 नंबर आ जाएगा। और 3 नंबर करने के लिए फ्रेंड हमको 4 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबकर जैसे ही उठेगा तो हमारा 3 नंबर टैपिट आ जाएगा। और ये लास्ट टैपिट आप लोग देख रहे हैं, ये जो है हमारा 5 नंबर हो रहा है। ये 2 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल जैसे ही दबकर उठेगा तो हमारा 5 नंबर टैपिट आ जाएगा। तो फ्रेंड इस तरह से अशोक लेलैंड गाड़ियों का जो है टैपिट आप लोग कर सकते हो वाल दबाकर। और फिर से मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि 12 और 18 का गेज इसमें लगता है। इंगलेट वाल में 12 नंबर, एडजस्ट वाल में 18 नंबर। और फिर से मैं एक बार रिप्लाई आप लोगों को बता दूं कि 1 नंबर टैपिट के लिए हमको 6 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबना चाहिए, 4 नंबर करने के लिए हमको 3 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबना चाहिए और 2 नंबर टैपिट करने के लिए हमको 5 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबना चाहिए और 6 नंबर टैपिट करने के लिए हमको 1 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबना चाहिए, दबकर थोड़ा सा उठना चाहिए। और 3 नंबर टैपिट करने के लिए हमको 4 नंबर पिस्टन का एडजस्ट वाल दबकर जैसे ही उठेगा हमारा 3 नंबर आ जाएगा। और 5 नंबर टैपिट करने के लिए हमारा 2 नंबर का एडजस्ट वाल जैसे ही दबकर थोड़ा सा उठेगा तो हमारा टैपिट आ जाएगा। जो मैं एडजस्ट वाल दबाकर बोल रहा हूँ तो फ्रेंड उसमें थोड़ी सी नॉर्मल सी चाल जैसे ही करेगा हमारा टैपिट आता रहेगा। तो फ्रेंड वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर दे ताकि नोटिफिकेशन हमारा मिल।